नमस्कार, कैसे हैं आप? bjp सांसद हरनाथ सिंह यादव ने राज्यसभा में एक बिल पास किया, बस बवाल हो गया। जानते हैं इस देश में जमींदारी प्रथा तो खत्म हो गई, लेकिन एक सुपर जमींदार इस देश को मिल गया। वो जिस भी जमीन को छू दे वो उसका हो जाए। वो WaqfBoard है। भारत का विभाजन तो हिंदू और मुसलमान के नाम पर हुआ, मुसलमानों के लिए एक अलग देश बन गया पाकिस्तान। बड़े पैमाने पर हिंदुस्तान के हिस्से के मुसलमान पाकिस्तान चले गए और उससे भी ज्यादा बड़े पैमाने पर पाकिस्तान से हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध भारत की तरफ आ गए। एकाएक उनके घर उजड़ गए। यहां से जो लोग गए वो स्वेच्छा से गए, वहां से जो लोग आए उन्हें भगाया गया, क्योंकि वहां वो एक मुस्लिम कंट्री बनना था। लेकिन हिंदुस्तान में जो लोग यहां से गए वो संपत्ति छोड़ करके भी गए। कुछ के रिश्तेदार यहां थे तो बड़ी चालाकी से एक भाई पाकिस्तान, एक भाई हिंदुस्तान में रह गया। लेकिन कुछ ऐसे लोग थे जो पाकिस्तान चले गए अपने जमीन जायदाद को छोड़ करके, तो उसकी संपत्ति किसकी हो ये एक समस्या हो गया। उसी दौर में जो पाकिस्तान से अपना सब कुछ लुटा करके आए थे, उन लोगों को क्या उन जमीनों पर बसाया जाए जो यहां के मुसलमान छोड़ करके गए? कुछ लोग शुरुआत में उन मस्जिदों में रहने लगे क्योंकि खाली तो वही पड़ी हुई थी। गांधी ने अनशन किया और कहा कि पंजाबियों से मुझे नफरत है, ये लोग जिस तरह से हिंदुस्तान में आकर delhi में खास करके जमीन पर कब्जा कर रहे हैं मस्जिदों में, उन सबको मस्जिदों से निकाला गया, उन जमीन से, उन जायदाद से भी निकाला गया जहां जो किसी मुस्लिम फैमिली का था। फिर आनन फानन में नेहरू ने वो कानून बना दिया जो किसी इस्लामिक देश में भी मुश्किल से होता है। वो था नेहरू द्वारा उन्नीस सौ चौवन में वक्फ कानून। और ये कट-, इतना कठोर होता चला गया कि इस कानून के मुताबिक वो संपत्ति जो यहां से गए हुए मुसलमानों की थी, वो संपत्ति वक्फ के कब्जे में आती चली गई और वक्फ धीरे धीरे उन संपत्ति पर भी कब्जा करना शुरू कर दिया जिस पर किसी का मालिकाना हक नहीं था। फिर ऐसा समय आया कि जो देश अलग से हिंदू मुसलमान में विभाजित हुआ, उस देश में सबसे बड़े बड़े जमींदार WaqfBoard हो गई। उन्नीस सौ पंचानवे में नरसिम्हा राव सरकार ने संसद में एक विधेयक पास करके WaqfBoard कानून बनाया, जिसमें जज भी वही, वकील भी वही। आपकी जमीन पर यदि वक्फ दावा कर दे तो जमीन वक्फ की हो जाएगी। जानिए, इस्लामिक रूल के मुताबिक अल्लाह के लिए दान की हुई जमीन ही वक्फ का होता है, लेकिन यहां दान से कोई मसला रह ही नहीं गया। धीरे धीरे इंडियन रेलवे और इंडियन आर्मी के बाद सबसे ज्यादा जमीन वक्फ की हो गई। लगभग सत्तासी लाख संपत्ति देश भर में अकेले वक्फ की, और उसमें सिर्फ Uttar Pradesh में 21 लाख के आसपास। आप चौंक जाएंगे, अस्सी हजार संपत्ति बंगाल में, छियासठ हजार से ज्यादा तमिलनाडु में और बासठ हजार से ज्यादा कर्नाटक में। WaqfBoard की ने जिस तरह से अपने आप अपना दायरा बढ़ाता चल बढ़ाना शुरू कर दिया, उससे लगने लगा क्या ये देश धीरे धीरे इस्लामिक कंट्री बन जाएगी, क्या इस देश के एक बड़े हिस्से पर WaqfBoard का कब्जा हो जाएगा। और सरकारों ने लुटाना शुरू कर दिया अपने आप को तुष्टीकरण के कारण राज्य सरकारों ने जमीन वक्फ को डोनेट करना शुरू कर दिया। जो भी जमीन ऐसी होती थी जिस पर मुस्लिम समुदाय उसे मानता था कि इस पर किसी का दावा नहीं है, वो संपत्ति वक्फ की हो गई। सेंट्रल वक्फ काउंसिल इसे नियंत्रित करती है। हर राज्यों का अपना WaqfBoard है, जो केंद्र शासित प्रदेश है उसका भी अपना WaqfBoard है, और पूरे देश में ये अल्पसंख्यक मंत्रालय के नियंत्रण में होता था। सबसे पहले मोदी सरकार में वो मंत्रालय खत्म किया गया। चीजें धीरे धीरे हुई। उसके बाद संसद से हरनाथ सिंह यादव इस बिल को लेकर के आए, और जब यह बिल राज्यसभा में पेश किया गया उसी समय बवाल होना शुरू हुआ। वामपंथी party, Congress party, Samajwadi party, RJD, इन तमाम पार्टियों ने कहा कि संवेदनशील मुद्दों को छेड़ करके सरकार ये जानबूझकर षड्यंत्र कर रही है। और सोचिए उसके बाद क्या हुआ। वो बिल सदन में अभी पेश ही हुआ था कि एक बवाल हो गया। पहली बार 10 साल में ऐसा हो रहा था कि भारत की संसद सुचारू रूप से चल रही थी, कहीं कोई बाधा नहीं हो रहा था। आपको याद होगा इस शीतकालीन सत्र की शुरुआत में प्रधानमंत्री ने देश को एक संदेश दिया था। संसद भवन से प्रधानमंत्री ने कहा था कि ठंड धीरे-धीरे बढ़ रही है, लेकिन राजनीतिक गर्मी भी। उन्होंने यह एहसास कराया था कि ये राजनीतिक गर्मी नहीं बढ़नी चाहिए। प्रधानमंत्री को थोड़ा सुनिए।
नमस्कार साथियों, ठंड शायद विलंब से चल रही है और बहुत धीरी गति से ठंड आ रही है, लेकिन राजनीतिक गर्मी बड़ी तेजी से बढ़ रही है। कल ही चार राज्यों के चुनाव नतीजे आए हैं। बहुत ही उत्साहवर्धक परिणाम है। ये उनके लिए उत्साहवर्धक है जो देश के सामान्य मानवी के कल्याण के लिए कमिटेड है, जो देश के उज्जवल भविष्य के लिए समर्पित है। विशेषकर सभी समाजों की, सभी समूहों की, शहर और गांव की महिलाएं, सभी समाज के, सभी समूह के, गांव और शहर के युवा, हर समुदाय के, समाज के किसान और मेरे देश के गरीब, ये चार ऐसी महत्वपूर्ण जातियां हैं जिनका एम्पावरमेंट, उनको भवि-, उनके भविष्य को सुनिश्चित करने वाली ठोस योजनाएं और लास्ट माइल डिलीवरी, इन उसूलों को लेकर के जो चलते हैं उन्हें भरपूर समर्थन मिलता है। और जब गुड गवर्नेंस होता है, पूर्णतया जनहित के लिए समर्पण होता है, तो एंटी इनकम्बेंसी ये शब्द इरेलीवेंट हो जाता है। और हम लगातार ये देख रहे हैं, कोई इसको प्रो इनकम्बेंसी कहे, कोई इसे गुड गवर्नेंस कहे, कोई इसे ट्रांसपेरेंसी कहे, कोई उसे राष्ट्रहित की, जनहित की ठोस योजनाएं कहें, लेकिन ये लगातार अनुभव आ रहा है। और इतने उत्तम जनादेश के बाद आज हम संसद के इस नए मंदिर में मिल रहे हैं।
इस संसद भवन के नए परिसर का उद्घाटन हुआ, तब तो एक छोटा सा सत्र था, ऐतिहासिक निर्णय हुआ था, लेकिन इस बार लंबे समय तक इस सदन में कार्य करने का अवसर मिलेगा। नया सदन है, छोटी मोटी अभी भी शायद व्यवस्थाओं में कुछ कमियां महसूस हो सकती हैं। जब लगातार काम चलेगा, संसदों और विजिटर्स को भी, MEDIA के लोगों को भी ध्यान में आएगा कि इसको जरा अगर ठीक कर लिया जाए तो अच्छा होगा। और मुझे विश्वास है कि आदरणीय उपराष्ट्रपति जी और आदरणीय स्पीकर महोदय के नेतृत्व में उन चीज़ों की तरफ पूरी तरह निगरानी है।
प्रधानमंत्री के संदेश साफ थे और यही कारण है कि संसद से ऐसी ऐसी उदंडता करने के कारण कई सांसदों को निलंबित किया गया। राघव चड्ढा और संजय सिंह को अनिश्चित काल तक के लिए निलंबित कर दिया गया। संजय सिंह तो जेल में हैं, राघव चड्ढा सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचे। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें कहा कि राज्यसभा के सभापति से तुम्हें माफी मांगनी पड़ेगी, जाकर के माफी मांगो, वही तुम्हें माफ करेंगे। राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ जी ने फिर सदन को बताया कि एक सौ इक्यावन दिन तक इनको संसद से बाहर रखना सजा के रूप में है और कमेटी ने इन्हें इसी को सजा माना, मतलब राघव चड्ढा को सजा दी गई। यह सजा एक बहुत बड़ा संदेश था दूसरे सांसदों के लिए। बाद में महुआ मोइत्रा को अपने पासवर्ड साझा करने के लिए हमेशा के लिए संसद से निकाल दिया गया। उसके बाद एक दिन ऐसा आया कि एकाएक संसद भवन में एक दृश्य दिखाई दिया। संसद में कार्रवाई चल रही थी लोकसभा में और एकाएक देखने को यह मिला कि गेस्ट गैलरी से कोई नीचे कूद गया। माननीय सांसद देखते रह गए, वो फुदक फुदक कर एक डेस्क एक कुर्सी से ऊपर उछलता कूदता रहा। पूरा देश चौंक गया। ये बड़ा सुरक्षा में बहुत बड़ा सेंध था। भले ही कोई किसी सांसद को कोई क्षति नहीं मिली, सांसदों ने पकड़ के दबोच लिया उन्हें और उसे मार्शल के हवाले कर दिया गया। इसके बाद इस पूरे मामले में सभी अभियुक्त छह लोगों की गिरफ्तारी भी हो गई, लेकिन विपक्ष ने इसे ऐसा मुद्दा बनाया कि संसद चलने नहीं दिया। मतलब फिर ये वो स्थिति ऐसी होने लगी कि क्या जो संसद 10 साल में सुचारू रूप से चल रही थी वो चल पाएगी।
लगातार विपक्ष के बवाल के बाद ये चीजें साफ होने लगी कि क्या WaqfBoard निरस्त करने का सरकार का फैसला भारी हो गया। तब आपको याद होगा कि मोदी सरकार ने 2019 में सत्ता में आने के बाद धराधर कई महत्वपूर्ण बिल पास किए। 14 से लेकर 19 तक सरकार ने डेवलपमेंट के चौंकाने वाले काम किए, लेकिन जो वायदे थे सरकार के वो सब चीजें शुरू हुई। राम जन्मभूमि मामले पर फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया, सीएए जैसा कानून बना जो नेहरू काल से मांग की जा रही थी, लेकिन सीए 370 भी पास हो गया, कोई बवाल नहीं हुआ। कश्मीर में जो लोग ये कहते थे कि खून की नदियां बहेगी, याद है ना आपको फारूक अब्दुल्ला के बयान, मुफ्ती मोहम्मद सईद की बेटी रूबिया सईद के बयान, आप, आप महबूबा मुफ्ती के बयान, असदुद्दीन ओवैसी के बयान, सब याद होंगे आपको।
थर्टी फाइव ए के साथ छेड़छाड़, ये जो साहब मेरे पास सामने बैठे हैं या मैं बैठी हूं, जो वहां पर हमारी पार्टीज जो वहां नेशनल फ्लैग को लेके खड़े होते हैं, सारे रिस्क के बावजूद हमारे वर्कर्स, इनके भी हजारों की तादाद मारे गए, हमारे भी मारे जाते हैं। तो मुझे, मैं ये बताने में मुझे कोई गुरेज नहीं है कि उस झंडे को कांधा देने वाला कोई नहीं होगा। Let me make it very clear. तो आपको उसको एक स्पेशल ट्रीटमेंट देना है। अगर आप जहां लोग आजादी मांग रहे हैं, दूसरी चीजें मांग रहे हैं, वहां आप बोलेंगे कि आपके पास जो है वो भी हम छीन लेंगे, तो कौन, कौन चलेगा फिर इस सिस्टम में? कोई नहीं चलेगा।
जम्मू कश्मीर जहन्नुम में जाए और क्या करें? जम्मू कश्मीर जहन्नुम में जाए, जम्मू कश्मीर जहन्नुम में जाए। फरमाइए, क्या कहना है, किस बारे में? जम्मू कश्मीर जहन्नुम में जाए और क्या करें? भाई, जम्मू कश्मीर तो ले गए वहीं पर, वहीं ले गए आप लोग, क्यों कर दिया? लोगों के दिल जीतने हैं, कैसे जीतोगे लोगों के दिल? जब ऐसे वैसे चीजें करो जिससे लोग आपसे और भी दूर जाए। अब मोदी साहब क्या कर लेंगे? अब 370 की बात करते हैं, वो कभी भी अगर वो 10 दफा भी हिंदुस्तान के prime minister बनेंगे, वो 370 को नहीं छू सकते। तुम समझते हो कि पैंतीस ए हटाकर तुम हमारे हक को खा जाओगे?
आज जो फैसला आया हम उससे मुतमईन नहीं हैं और हमारा मानना यह है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल मेजॉरिटी जो लोग कह रहे हैं, अब कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी की आज जीत हुई है और मेजॉरिटी मोरालिटी की कामयाबी हुई है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि कश्मीर हमेशा से भारत का एक अटूट हिस्सा रहा है, बट अटूट हिस्सा जब हम कहते हैं तो उसका जो रिलेशनशिप है यूनियन से, उसको तो आप डिनाई नहीं कर सकेंगे। और ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिलेशनशिप कश्मीर से यूनियन का रहा है वो परमानेंट हुआ है जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिसॉल्व हुई है कश्मीर की।
जी, इस बयानों से लग रहा होगा आपको कि कैसे कश्मीर में ये असंभव सा काम संभव हो गया, सब कुछ संभव हो गया। एक बिल, एक विधेयक जो सीएए था, वो तीन देशों में जो रहने वाले गैर मुस्लिम थे, हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, जो प्रताड़ित किए गए, वो तीन देश कौन? पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान। ये कानून नेहरू काल से लागू होना था। सीए उन लोगों के जिनका कोई अपराध नहीं था भारत विभाजन का, लेकिन वो अपनी जमीन पे रह गए, प्रताड़ित किए गए, भारत आए, उन्हें भारत की नागरिकता देने का। लेकिन बवाल ये हो गया, पूरी तरह से बवाल ये हो गया कि क्या ये मुसलमानों को के खिलाफ है। अनर्गल प्रलाप हुए और उसके बाद ये बिल अमली जामा अब तक नहीं पहुंच पहन, पहन पाया। तो क्या WaqfBoard को निरस्त करने का फैसला भारी पड़ गया? संसद में मोदी को फिर तुष्टीकरण के खिलाफ यह फैसला भारी पड़ गया, या सब कुछ संसद में यूं ही हो गया? क्या संसद में ये चीजें हुई, उसके पीछे एक षड्यंत्र यह था कि WaqfBoard, क्योंकि वक्फ के पास इतनी संपत्ति है, इतनी अथाह संपत्ति है कि कुछ भी हो सकता है, तो क्या फिर इसके पीछे एक बड़ा षड्यंत्र है? जमींदारी प्रथा तो इस देश में खत्म हो गई, लेकिन तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो तुष्टीकरण के वोट से अपने आप को सत्ता में काबिज रखना चाहती है, दक्षिण में वो डीएमके हो, congress पार्टी हो, अखिलेश यादव की सपा हो, लालू यादव की आरजेडी हो, ममता बनर्जी की टीएमसी हो, माकपा हो, कम्युनिस्ट पार्टी, इन तमाम पार्टियों ने इसका विरोध करना शुरू किया। सोचिए, अल्लाह के नाम पर दान से बनी वक्फ की जमीन कैसे हिंदुस्तान में कि पूरी जमीन को निगलने की एक साजिश लगातार होती रही। उस जमीन, उस पर कंट्रोल करने का जब सरकार ने फैसला किया कि जमीन जो दान में हो वही अल्लाह की हो सकती है, लेकिन जिस तरह से WaqfBoard का दायरा बढ़ता गया, उस देश में जिस देश का विभाजन हिंदू मुसलमान के नाम पर हुआ, मुसलमानों के लिए एक अलग देश बन गया, जो देश तथाकथित रूप से हिंदुओं के नाम बना, उस देश में वक्फ की संपत्ति इस कदर बढ़ती चली गई कि वो धीरे धीरे पूरे भारत को मानो निगलने की स्थिति में हो गई। तो क्या इन मजहबी जमींदारों पर अंकुश लगाने के लिए जो सरकार कानून लाई वो मोदी सरकार के लिए भारी पड़ गया? इस देश में अल्पसंख्यक मंत्री अब कायदे से कोई नहीं है, तो फिर इतनी बड़ी संपत्ति का मालिक कौन है?
और उसी पर नियंत्रण सरकार को किस कदर भारी पड़ गया। इन सब विषयों पे चर्चा नहीं होती, लेकिन ये समझना जरूरी है कि इस देश में वक्फ की संपत्ति इस कदर क्यों बढ़ती चली गई। आजाद भारत जो हिंदू मुस्लिम में विभाजित हुआ, यदि सचमुच वक्फ के प्रति इतना प्रेम था तो नेहरू ने इस देश का विभाजन क्यों स्वीकार किया? तब समझ में आता है कि कश्मीर विवाद से लेकर तमाम वो चीजें नेहरू ने क्यों विवादित कर दिया। अब मोदी सरकार उन्हीं तमाम चीजों पर नियंत्रण करना चाहती है, लेकिन देश के सबसे बड़े जमींदार को नाथना, भले ही जमींदारी प्रथा खत्म हो गई, लेकिन सबसे बड़े जमींदार को नाथना कितना मुश्किल है, ये सीएए उसके बाद WaqfBoard कानून पर नियंत्रण करने के मोदी सरकार के फैसले के बाद के टकराव से समझ आता है। ये विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके कंटेंट यदि आपको पसंद आए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।